हेलो बच्चों, कैसे आप सभी? बच्चों, हमारा जो चैप्टर चल रहा था, वो ये RAINBOW वाली बुक है, जिसमें चैप्टर का नाम था Lost Spring। बच्चों, हमने इसके दो पार्ट कंप्लीट कर लिए थे, तो वीडियो को थोड़ा छोटा बनाया था मैंने। आज हम जहाँ तक हो सकता है कंप्लीट करेंगे, ज़्यादा नहीं है, दो पेज का ये। तो आप ध्यान दीजिए, जो हमने इसमें देखा था अनीस जंग की लिखी हुई कहानी थी। देखिए अनीस जंग और Lost Spring इसका नाम है, जिसमें लेखिका ने बताया था कहानी साहिब नाम के लड़के की। अब जो अगली आ रही है वो है मुकेश नाम के लड़के की। देखो क्या कहता है इसके अंदर, यहाँ से देखते हैं। I want to drive a car. I want, मैं चाहता हूँ, टू ड्राइव चलाना, ए कार, ए कार, मैं एक कार चलाना चाहता हूँ। Mukesh insist on being his own master. Insist का मतलब होता है जोर डालना, ओन मास्टर खुद का मालिक। तो मुकेश अपने आप में जोर डालते हुए, खुद का मालिक बनते हुए इस बात को कहता है, या जोर डालते हुए कहता है, I will be a motor mechanic, मैं एक मोटर मैकेनिक बन जाऊंगा, यानी कि एक मिस्त्री, कार सुधारने वाला मिस्त्री बन जाऊंगा। ही अनाउंसेस, वह कहता है। I will learn, तो लेखिका पूछती है उससे, क्या पूछती है, do you know anything about a car, क्या तुम कार के बारे में कुछ जानते हो। I ask, मैं पूछती हूँ। I will learn to drive, मैं सीख जाऊंगा, टू ड्राइव कार, कार चलाना सीख जाऊंगा, ऐसा बोलता है मुकेश। ही आंसर्स, वह जवाब देता है। Looking straight into my eyes, मेरी आंखों में सीधा देखते हुए बोलता है। His dreams looms like a mirage. अब देखिए लेखिका क्या कहती है, his dreams, उसके जो सपने हैं ना, सपना, लूम्स यानी प्रतीत होता है, लाइक अ मिराज, मिराज होता है मरीचिका, मृग मरीचिका जिसको बोलते हैं, किसी चीज़ की लालसा होना। Amidst the dust of street, जो कैसे है, धूल से भरी हुई गलियों में, that fill his town Firozabad, जो उसके फिरोजाबाद टाउन के अंदर धूल से भरी हुई जो गलियां हैं, जिनमें कुछ नज़र नहीं आता, और ऐसी मरीचिकाओं के समान जो है उसका सपना भी नज़र आता है, ऐसा लेखिका बोलती हैं। फेमस फॉर इट्स बैंगल्स, जो किसके लिए प्रसिद्ध है, चूड़ियों के लिए प्रसिद्ध है, बैंगल्स चूड़ियाँ। Every other families in Firozabad, कि फिरोजाबाद का हर एक परिवार is engaged, यानी लगा हुआ है, एंगेज्ड है, व्यस्त है, इन मेकिंग बैंगल्स, चूड़ियाँ बनाने में। It is the centre of India glass blowing industry, यह केंद्र है किसका, भारत का ग्लास ब्लोइंग इंडस्ट्री, क्योंकि यहाँ पर ग्लास ब्लोइंग इंडस्ट्री यानी कांच की ढलाई का काम किया जाने वाला, तो सब कांच का जितना काम होता है भारत का कांच का धमन जिसको हम कहते हैं ना, आकार देने वाला, प्रकार देने वाला, आकार प्रदान करने वाला, ठीक है ना, तो ऐसा स्थान है वो है Firozabad. Where families have spent generation, जहाँ बहुत सारे परिवारों ने अपनी पीढ़ियाँ गुजार दी, वर्किंग अराउंड फर्नेस, भट्टी के चारों ओर काम करते हुए।
वेल्डिंग ग्लास कांच को जोड़ते हुए, मेकिंग बैंगल्स चूड़ियाँ बनाते हुए, for all the women in the land it seems, ऐसा प्रतीत होता है इस ज़मीन पर, इस भूमि पर रहने वाली जितनी महिला हैं सबके लिए चूड़ियाँ यही बनती है। Mukesh family is among them, Mukesh का परिवार भी उन्हीं में से एक है। नन ऑफ देम नो, कोई नहीं जानता, that it is illegal for children, कि ये बच्चों के लिए जो है गैर कानूनी है, इलीगल गैर कानूनी। लाइक हिम टू वर्क, उसके जैसे बच्चों के लिए काम करना, इन द ग्लास फर्नेस, कांच की भट्टी के सामने, विद हाई टेम्परेचर, वो भी कैसे, उच्च तापमान में, इन डिंगी सेल्स, अंधेरी कोठरियों के अंदर, विदाउट एयर, बिना हवा, एंड लाइट, बिना रोशनी के। That the law, कानून अगर चाहे तो, if enforced, अगर दबाव डाला जाए, could get him, उनको लाने के लिए, and all those twenty thousand children out of hot furnace, तो लगभग बीस हज़ार बच्चों को जो है उन भट्टियों से बाहर निकाला जा सकता है। कि अगर कानून पर दबाव डाला जाए ना कि ऐसे बच्चे, छोटे बच्चे काम करते हैं, तो लगभग बीस हज़ार बच्चों को उन गर्म भट्टियों से बाहर निकलवाया जा सकता है। Where they slog their daylight, जहाँ वो दिन रात स्लॉग यानी मेहनत करते हैं, लगे होते हैं वहाँ पर, और दिन रात घंटों उतर घंटे काम करते रहते हैं। ऑफन लूजिंग their brightness, अपनी चमक, ऑफ their eyes, अपनी आँखों की चमक को खोते हुए वहीं पे वो काम करते रहते हैं। Mukesh eyes beams as a volunteers, अब मुकेश की, मुकेश की आंखों में क्या एक सपना प्रतीत होता है, वो भी उसकी इच्छा से, टू टेक हिम होम, कि वह उसको घर ले जाना चाहता है, किसको, लेखिका को घर ले जाना चाहता है मुकेश जो है, तो ऐसा उसकी आंखों में ऐसा लगता है। विच ही प्राउडली सेज, जिसके लिए वह कहता है, is being rebuilt, कि हमारा घर जो है वो नया बना है, अभी अभी उसका निर्माण किया गया है। We walk down stinking lane, अब हम चल दिए साबुन अंधेरी उस बदबूदार गलियों में, चौकड़ विद गार्बेज, जो कचरों से जाम पड़ी हुई, past home that remains holes, वहाँ के घर एक दूसरे जिनके होल्स एंड क्रम्बल्स वॉल, दीवारें ढही हुई है, छिद्र बने हुए हैं जगह जगह, वॉबली डोर्स, लड़खड़ाते हुए दरवाजे, नो विंडोज़, कोई खिड़कियाँ नहीं हैं, क्राउडेड विद फैमिलीज, परिवार की भीड़ भाड़, of humans and animals coexisting, coexisting एक साथ रहने वाले, जहाँ मनुष्य और जानवर दोनों एक साथ रहते थे, जिस तरह से इन प्राइमल स्टेट, जैसे पुरानी अवस्थाओं, पुराने स्थानों, मतलब कहते हैं ना पुरानी कथाओं में हम लोग पढ़ते हैं पहले का आदिम का ज़माना इसको कहते हैं, प्रीएम्बल स्टेट आदिम का ज़माना, तो जैसे मनुष्य और जानवर एक साथ रहते हैं वैसे ही एक साथ रहने रहते हैं। He stops at the door, वह एक दरवाजे पर रुकता है, ऑफ वन सच होम, एक घर के पास में, bangs a wobbly iron door, अब वह उसको लड़खड़ाते हुए दरवाजे को थोड़ा धक्का मारता है, विद his foot, अपने पैर से, एंड पुशेज it open, और उसे धक्का मार के खोल देता है। We enter a half built shack, हम एक अधूरे से बने हुए कोठरी में, मतलब घर में प्रवेश कर जाते हैं। In one part of it, जिसका आधा हिस्सा, thatched with a dead grass, क्या सूखी घास से भरा हुआ था।
Is a firewood stove, एक चूल्हा जो था, लकड़ियाँ जिसमें जलती हैं। Over with which sits a large vessel, जो बड़ा सा बर्तन रखा हुआ था। ऑफ सीजलिंग स्पिनिच लीव्स, जिसमें उबल रही थी क्या, पालक की पत्ती, यानी पालक उबल रहा था। ऑन द ग्राउंड, ज़मीन पर ए लार्ज एल्यूमिनियम प्लेटर्स, एक बड़ी सी एल्यूमिनियम की थाली रखी हुई थी, प्लेट रखी हुई थी, ठीक है ना, साफ क्लियर दिख रहा है ना आपको, ओके। Are more chopped, जिसमें वेजिटेबल कटी हुई सब्जियों के टुकड़े उसमें रखे हैं। A frail young woman is cooking in every in evening meal for all families. अब वहाँ पर क्या है, एक औरत है बच्चों, कौन है, एक लेडी है, एक औरत, वो भी कैसी है, फ्रेल है। फ्रेल तो वीक, दुबली पतली सी, अ फ्रेल यंग वुमन, एक दुबली पतली युवा महिला, is cooking the evening meal, शाम का भोजन पका रही है, फॉर the whole family, पूरे परिवार के लिए। Through eyes filled with smoke he she smiles, जबकि उसकी आंखों में धुआं भर गया, वह मुस्कुराती है। She is the wife of Mukesh elder brother, कौन है वो, मुकेश के बड़े भाई की पत्नी है। Not much older in year, जो उम्र में ज़्यादा बड़ी नहीं है। She has begun to command respect as a बहू, जिसको सभी लोग क्या बोलते हैं घर में, बहू के रूप में पुकारते हैं। The daughter in law of the house, घर की बहू। Already in charge of three man, तीन लोगों का उसके भार है, हर हस्बैंड उसके पति का, मुकेश का और their father उनके पिताजी का। When the older man enter, जब कहते हैं कि बड़ा आदमी कोई घर में प्रवेश करता, बुजुर्ग आदमी, तो she gently withdraw behind the broken wall, तो वह टूटी हुई दीवार के पीछे चली जाती, and bring her veil closer to her face, और अपने चेहरे पे वेल यानी घूंघट, घूंघट लगा लेती। एज कस्टम डिमांड, जैसे कि रिवाज होती है कि daughter in laws must veil their faces before male elders, कि बड़े व्यक्ति जब कोई घर में प्रवेश करता तो वो घर की बहुएं घूंघट लगाती हैं। In the case the elder is an improvised bangle makers, अब वहाँ के बड़े लोग किसमें व्यस्त होते हैं, वो सिर्फ लगे हैं चूड़ियाँ बनाने में। Despite year long years he is of hard labour, कहते हैं कि बहुत मेहनत करने के बावजूद भी, फर्स्ट एज टेलर जो दर्जी का काम, then ए बैंगल मेकर फिर चूड़ियाँ बनाने का काम, he has failed to renovate the house, वह घर को दोबारा से पुनर्निर्माण पुनर्निर्माण कराने में असफल होता है। सेंट his to sons, और अपने दोनों बच्चों को कहाँ, टू सन्स कहाँ पर, स्कूल में, टू आ जाएगा यहाँ पर स्कूल, स्कूल भेजने में असफल रहता है। ऑल ही मैनेज्ड, वो कहता है जो भी उसने प्रबंध किया है, टू do is teach them, उन्हें पढ़ाने का या उन्हें सिखाने का, यहाँ सिखाने से हो जाएगा what he know, जो वह जानता है, सिर्फ जो ही प्रबंध करता जो वो जानता वही था, और वो एक ही काम जानता था, the art of making bangles, वो है चूड़ियाँ बनाने का काम, सिर्फ एक ही काम जानता था तो वही काम वह उनको अपने बच्चों को सिखा पाता था। ठीक है, अब आगे देखते हैं, अब क्या कहती है लेखिका आगे।
It is his कर्म, यह उनका कर्म है, his destiny उनकी किस्मत है। सेज मुकेश ग्रैंड मदर, मुकेश की दादी माँ कहती है ये बात। Who has watched her own husband, जिसने अपने पति को देखा है, गो ब्लाइंड, अंधा होते हुए, विद द डस्ट, उस धूल से, फ्रॉम पॉलिशिंग, कौन सी, ऑफ ग्लास बैंगल्स, कांच की चूड़ियों पर पॉलिश करने की जो डस्ट होती है उसे अंधा होते देखा है। Can a God given lineage, क्या कोई इस भगवान की दी हुई लीनिएज होती परंपरा, एवर बी ब्रोकन, इसे तोड़ा जा सकता है। सी इम्प्लाइसेज, वह जोर डालते हुए कहती हैं। Born in the caste of bangle makers, चूड़ियाँ बनाने की जाति में जन्म जन्म लेना, they have seen nothing but bangles, वो कुछ नहीं सिर्फ चूड़ियाँ ही देखता है। इन द हाउस, घर में, इन द यार्ड, आँगन में, in every other house, in every other yard, हर एक आँगन में, हर एक घर के अंदर। Every street in Firozabad, Firozabad की हर एक गली में यही चीज़ देखता है वो। स्पायरल ऑफ बैंगल्स, चूड़ियों की कुंडलियाँ यानी घेराव, सनी गोल्ड सुनहरी, पैडी ग्रीन मतलब धान के रूप में ग्रीन हरी, रॉयल ब्लू नीले कलर की, pink, purple, every colour born out of the seven colours of the rainbow, इंद्रधनुष से निकलने वाले सात रंगों के समान चूड़ियाँ वो देखता है। Lying mould in the unkept yard, जो अनसुलझे से एक आँगन में एक ढेर में पड़ी हुई है। Are piled on four wheeled handcraft, और कहाँ है, चार पहियों वाली जो ठेला इसको हम कहते हैं ना हैंडक्राफ्ट, उसके ऊपर ढेर पड़ा, ढेर लगा हुआ है। पुश्ड बाय यंग मैन, जो एक युवा व्यक्ति के द्वारा धकेले जाती, अलोंग ए नेरो लेन, संकरी गलियों में, ऑफ ए सेंटी टाउन, कौन सा, of a shanty town, lanes of the shanty towns, और किस तरफ चली जाती है बच्चों, देखो सेंटी होती है झोपड़ियों से भरे हुए कस्बे यानी कि कच्ची बस्तियों के अंदर, एंड डार्क हटमेंट्स, अंधेरी झोपड़ियों में, next to the line से flame of flickering of oil lamp, जहाँ पर देखो तो चारों तरफ आग की जो मतलब जो होती है ना झोपड़ियों में जलने वाली टिमटिमाती हुई जो ज्वाला ही नजर आती थी, फ्लिकरिंग फ्लेम्स जो ना चिमनियाँ ही जलती थी। सिट बॉयज़ एंड गर्ल्स, जहाँ लड़के लड़कियाँ बैठ जाते, with their fathers and mothers, अपने माता पिता के पास, welding pieces of coloured glass, और जोड़ते हुए रहते थे कांच की चूड़ियों को, इनटू सर्कल ऑफ बैंगल्स, एक घेराव के अंदर। The eyes are more adjusted to the dark than the light outside, अब उनकी आँखें भी क्या थी, उस अंधेरी रोशनी में ऐसे एडजस्ट हो जाती थी जिसने उजाले में नहीं हो पाती थी। This is why they often end up, इसी वजह से क्या वह लूजिंग their eyes site, अपनी आँखों की रोशनी खो बैठते थे, बिफोर they become adult, युवा होने से पहले ही, और यही कारण होता था।
देखिए आगे क्या होता है। मतलब ज़्यादा हार्ड चैप्टर नहीं है ये, समझ गए ना, बहुत ईजी है। आप एक बार जब इसको हिंदी में पढ़ लेंगे और फिर इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको, ठीक है। तो देखिए आगे क्या कहते हैं। Savita is a young girl, young girl in drab pink dress. अब सविता नाम की एक लड़की है जिसमें लेखिका बता रही है, तो वो क्या कह रही है उसके बारे में उसको देखते हैं। सविता के बारे में जो क्या कर रखी है, गुलाबी कलर की एक ड्रेस पहनी हुई है, भद्दी सी dress. Sits alongside an elderly woman, वह बड़ी सी बूढ़ी सी महिला के पास, एडरली वुमन बूढ़ी सी महिला के पास बैठी हुई है। सोल्डरिंग पीसेज ऑफ ग्लास, कांच की चूड़ियों को जोड़ रही है। She her hands as her hands moved mechanically like the tong of machine. अब देखो उसका हाथ जो कैसे चल रहा है, चिमटे की तरह जो है मशीन जो चिमटा होता है मशीन दोनों लेकर के उसके हाथ मतलब उस मशीन में यंत्र की भांति जो है वो चलने लग जाते हैं। I wonder, मैं आश्चर्य करती हूँ, if she knows the sanctity, कि वह शायद जान जाए सैंक्टिटी पवित्रता को, ऑफ the bangles, इन चूड़ियों की पवित्रता को, she helps make, जिन्हें वो बनाने में सहायता करती है। It symbolise an Indian woman सुहाग, क्योंकि ये क्या है, एक प्रतीक है, भारतीय महिला के सुहाग का प्रतीक है। ऑस्पेशियसनेस इन मैरिज, जो शादी के शुभ अवसर पर पहना जाता है। It will dawn on her suddenly one day, उसको भी एक दिन ऐसे ही सजाया जाएगा अचानक, वन डे एक दिन, when her head is draped with a red veil, जब उसके चेहरे पे लाल घूंघट लगाया जाएगा। Her hands dyed red with henna, उसके हाथों में लाल मेहंदी लगाई जाएगी। And red bangles rolled on to her wrist, और उनके हाथों पे वो चूड़ियाँ, लाल चूड़ियाँ पहनाई जाएगी। She will then become a bride, उस समय वो दुल्हन बन जाएगी। लाइक the old woman, उस बूढ़ी महिला की तरह, बिसाइड हर, जो उसके बगल में बैठी है, who became one many years ago, जो बहुत सालों पहले दुल्हन बनी थी। She still has bangles on her wrist, अभी भी उसके हाथों में वो चूड़ियाँ हैं। But no lights in her eyes, किंतु उसकी आंखों में वो चमक नहीं है, मतलब खुशी नहीं। क्या बोलती है, एक वक्त सेर भर खाना भी नहीं खाया। She says, वो कहती है, in a voice drained of joy, बिना खुशी की आवाज़ में कहती है। She has not enjoy even enjoyed even a full meal in her entire life time, अपने पूरे जीवन में पेट भर भोजन नहीं खा पाई। That what she has reaped, क्योंकि वह ऐसी बातें कह रही है क्योंकि इसी अवस्था में जो वो औरत है वो लिपटी हुई है। Her husband an old man, उसका पति जो बूढ़ा सा आदमी, विद अ फ्लावरिंग बियर्ड, लंबी सी दाढ़ी वाला, सेज कहता है, I know nothing except bangles, मैं चूड़ियों के अलावा कुछ नहीं जानता। All I have done is make a house for the family to live in, केवल जो है मेरे पास एक घर है जो मैंने परिवार के लिए रहने के लिए बना पाया हूँ, बस और भी और कुछ नहीं कर पाया हूँ, ऐसा वो आदमी कहता है। देखते हैं आगे।
हियरिंग हिम, उसे सुनते हुए, वन वंडर्स, कोई भी आश्चर्य कर सकता है, मतलब उसकी बात को सुन करके आश्चर्य में हो जाता है। क्या? If he has achieved what many have failed, बोले इसे इसे प्राप्त करते हुए उसे कितनी असफलताओं का सामना करना पड़ा होगा इन their life time, अपने पूरे जीवन में। He has a roof over his head, कि उसके पास उसके सिर पर छत है, मतलब उसका खुद का घर है। The cry of having money, पैसों के लिए रोना बिलखना, to do anything except carry on the business of making bangles, इसलिए वो क्या करते थे, केवल ये चूड़ियाँ बनाने का काम ही करते थे। Not even enough to eat, जहाँ पर्याप्त भोजन नहीं। रिंग्स इन एवरी होम, ये हर एक घर की आवाज़ है। The young man echo the lament of their elders, और यंग हर व्यक्ति ने ये देखा है पछताते हुए अपने बुजुर्गों को, अपने बड़ों को। Little has moved with time, समय में ना के बराबर बदलाव हुआ है। It seems, ऐसा लगता है इन फिरोजाबाद, फिरोजाबाद के अंदर। Years of mind numbing toil have killed all initiative and all the ability, ability to dream. अब क्या लग रहा है वहाँ फिरोजाबाद में, ऐसे लगता है कि जो मेहनत का फल जो है, लोग बहुत मेहनत करते हैं, सपने भी देखते हैं, कहते हैं ना माइंड नंबरिंग टॉयल, बहुत सारा पसीना बहा दिया है, किल्ड ऑल इनिशिएटिव, अपनी आंतरिक इच्छाओं को मार दिया, एंड एबिलिटी टू ड्रीम, और अपने सपनों की योग्यताओं को भी उन्होंने मार दिया है। मतलब बिल्कुल उनके उन, वो सोच भी नहीं सकते, ऐसी हालत उनकी हो रखी है। Why not organise yourself into a cooperative, लेखिका बोलती है क्यों ना तुम एक संगठन बना लो, संगठन क्यों नहीं बनाते हो, संस्था, जो कोऑपरेटिव संगठन बोलते हैं, सहकारी संस्था बोल सकते हैं। I ask a group of young man, मैंने एक युवा लड़कों के समूह से पूछा, आ, कहा, who have fallen into the vicious circle of middle man, जो पड़े हुए हैं इन दलालों के सर्कल में, मिडिल मैन जो मध्यम व्यक्ति होते हैं, who trapped their father, जिन्होंने उनके पिताओं को फंसाया, एंड फोर फादर, उनके भी पिताओं को फंसाया। Even if we get organise, वो कहते हैं जब भी हम कोई ऐसा संगठन बनाते हैं, वी आर द वन, हम में से ही कोई होते हैं, who will be hauled up by the police, जिसको पुलिस के द्वारा घसीट लिया जाता, बिटन पीटा जाता है, drag to jail for doing something illegal, जैसे हमने कोई गैर कानूनी काम किया हो ऐसा करते हुए जेल में डाल दिया जाता। जैसे वे कहते हैं there is no, there is no, ऐसा कोई नहीं है, लीडर यानी नेता कोई नहीं है, अमंग देम उनके अंदर, उनमें ऐसा कोई नेता नहीं है। No one who could help them, कोई ऐसा नहीं जो उनकी सहायता कर सके। See them different things differently, जो उनके लिए अलग से सोच सकें। Their fathers are as tired as they are, जैसे उनके पिता थक गए यानी पूर्वज, वैसे वो भी थक गए हैं। They talk endlessly in the spiral, वे अंत में इसी समूह के अंदर, स्पाइरल घेराव जो होता है इसी में बात करते हैं। And moves from poverty to apathy to greed and to injustice, क्या कर लेते हैं, मूव टू फ्रॉम पुअर्टी, गरीबी से वो उदास, गरीबी से क्या होता है, उदासीन हो जाते हैं, टू अपैथी उदास हो जाते हैं, टू ग्रीड फिर वो क्या कर लेते हैं, इसी लालच में फंस जाते हैं, और टू इनजस्टिस और इस अन्याय के बारे में भी वो ज़्यादा नहीं सोच पाते, मतलब बोलते बोलते ही रह जाते हैं लोग, लेकिन उनकी कोई सहायता नहीं कर पाते हैं। तो बच्चों अब है हमारा लास्ट पैराग्राफ, अच्छे से समझिएगा, बहुत अच्छा है। लिसनिंग टू देम, किसी क्वेश्चन का आंसर भी इसमें मिलेगा आपको, ठीक है ना। उन्हें सुनते हुए I see two distinct world, लेखिका कहती है मैं दो प्रकार के संसार देखती हूँ, मुझे दो दुनियाएं नजर आती है, बोल जब उनके बारे में ऐसा सुनती हूँ तो क्या। वन ऑफ द फैमिली, एक ऐसा परिवार, caught in the web of poverty, जो गरीबी के जाल में फंसा है, burdened by the stigma of caste, जिन पर दबाव है किसका, स्टिग्मा ऑफ कास्ट, जाति के कलंक का, जाति के कलंक में वो दबे हुए हैं। In which they are born, जिसमें उन्होंने जन्म लिया। The other of vicious circle of sahukars, और दूसरा है वो घेराव यानी सर्कल, वो है साहूकारों का, मिडिल मैन दलालों का, पुलिसमैन पुलिस वालों का, कीपर्स ऑफ लॉ कानून के रखवालों का, द ब्यूरोक्रेट्स नौकरशाहियों का, एंड पॉलिटिशियंस राजनेताओं का, मतलब राजनीति व्यक्तियों का। Together they have impose the baggage on the child, इसी के साथ साथ क्या कर देते हैं वो, इम्पोज थोप देते हैं, द बैगेज ये वजन, ऑन द चाइल्ड बचपने में, that he can not put down, जिससे कि वो कभी ऊपर नहीं उठ सकता। मतलब लालच के बोझ में उनको ऐसा दबा देते हैं जिससे वो कभी उसे उतार नहीं सकते, पुट डाउन नहीं कर सकते। बिफोर ही इज़ अनअवेयर, इससे पहले कि वह जागरूक हो जाए, ही एक्सेप्ट इट्स नेचुरली, तो वह इसे स्वाभाविक तौर पे, प्राकृतिक तौर पे स्वीकार कर लेता है, एज his fathers, जैसे उसके पिता ने स्वीकार किया। To do anything else would means to dare, अब कुछ भी करना उनके लिए मतलब साहस करना, and daring is not part of his growing up, क्योंकि साहस ने तो उनके अंदर जन्म ही नहीं लिया। When I sense a flash of in it Mukesh, जब मैं इस मुकेश के अंदर ऐसा एक अलग से अनुभूति को महसूस करती हूँ, जब मुकेश में कुछ पल की एक चमक को देखती हूँ, I am cheer, तो मुझे खुशी मिलती है। I want to be a motor mechanic, वो क्या बोलता है कि मैं मोटर मिस्त्री बनना चाहता हूँ, मोटर सुधारने वाला बनना चाहता हूँ। ही रिपीट्स, वह दोहराता है। He will go to a garage, वह गैरेज में जाएगा, जहाँ पर काम काम सीधा मतलब सीखा जाता है गैरेज में, तो गैरेज में जाएगा एंड लर्न सीखेगा। But the garage is long way from his home, किंतु गैरेज कहाँ पर है, उसके घर से बहुत दूरी पर है। तो वो कहता है विल वॉक, मैं पैदल चलूँगा। ही इंसिस्ट, वह जोर डालते हुए कहता है। Do you also dream of flying plane, क्या तुम आसमान में हवाई जहाज उड़ाने का सपना देख रहे हो? ही सडनली साइलेंट, तो वह अचानक चुप हो जाता है। वह कहता है नहीं। He says, वह कहता है, स्टेयरिंग एट द ग्राउंड, ज़मीन की ओर देखता है। इन हिज स्मॉल मर्मर, और धीरे धीरे वह क्या करता है, मर्मरिंग यानी बड़बड़ाना हो सकता है पश्चाताप में।
There is an embarrassment that has not yet turn into regret. अब उसके अंदर क्या एक एम्ब्रेसमेंट होता है, एक पश्चाताप होता है, लेकिन वो पश्चाताप कभी उस, सॉरी, ये क्या होता है, शर्मिंदगी, एम्ब्रेसमेंट होता है बच्चों, शर्मिंदगी बोल सकते हो यहाँ पर, मतलब लज्जा कह सकते हो, शर्म कह सकते हो, लेकिन ये शर्म क्या होती है उसकी, रिग्रेट यानी पश्चाताप, पश्चाताप में नहीं बदलती। He is content to dream of cars, वह संतुष्ट है कार का सपना देखने में ही। That he sees hurtling down the street, जिसे वो देखता है चारों तरफ दौड़ते हुए गलियों में, ऑफ his town अपने कस्बे की, क्योंकि few aeroplane flying over Firozabad, Firozabad से शायद ही कोई एरोप्लान एरोप्लेन जो है उड़ान भरता हो या उड़ा हो। एनिजम। तो बच्चों ये चैप्टर है, लेखिका ने हमें इसमें दो बातें बताई है, मुकेश के बारे में बताया है और शुरू में बताया था साहिब आलम जो एक गरीब लड़का होता है, साहिब नाम का लड़का। तो दो स्टोरीज़ के अंदर बताई गई है, साहिब जो ये कचरा बीनने का काम करता है और अपने काम से संतुष्ट होता है, दूसरा काम पसंद नहीं करता क्योंकि खुद के काम का मालिक होता है, इसलिए सारा काम उसको अच्छा लगता है। दूसरा मुकेश जो दूसरों के काम नहीं करना चाहता, खुद के काम का मालिक बनना चाहता है, लेकिन मजबूरन जो है उसको वही स्वीकार करना पड़ता है जो उसके पूर्वजों ने स्वीकार किया है। ठीक है बच्चों, तो ये हमारी Lost Spring नाम की कहानी है, कंप्लीट हो गई है। आगे हम चैप्टर लेके चलेंगे, तब तक आप इन चैप्टर्स को पढ़िए। पहले हमने और भी तीन चैप्टर पढ़ लिए हैं, ठीक है ना, वाटर वाला पढ़ लिया, थर्ड थॉट पढ़ लिया और एक चैप्टर और पढ़ा है रूम टेन इंटू एट। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक गुड डे, गुड बाय।